Hello dear friends, Rudra institute Durg आज के वीडियो में आपका स्वागत करता है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन श्रृंखला में छत्तीसगढ़ के इतिहास के क्रम में आज का वीडियो छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम 1920 से 1930 की मध्य घटित घटनाओं को आपके समक्ष इस वीडियो के माध्यम से रखेंगे। हमने पिछले वीडियो में निम्न बिंदुओं में प्रकाश डाला था, जिसको आप ऊपर दिए गए आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम 1885 से 1919 जो आपके समक्ष डिस्प्ले हो रहा है, इसे जरूर आप देखिएगा, तभी आपको आगे का क्रम समझ आएगा। आगे के वीडियो में पढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि इसी प्रकार के वीडियो लेक्चर को नियमित रूप से पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप अपनी समस्याओं, सुझावों तथा हमारे द्वारा प्रस्तुत जानकारियों के संदर्भ में यदि कोई भी सुझाव है तो हमसे जरूर साझा करें। आइए दोस्तों, छत्तीसगढ़ के संबंध में राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम 1920 से 1930, राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम में Gandhi युग का प्रारंभ 1919 से माना जाता है। राष्ट्रीय स्तर पे उनका प्रथम जन आंदोलन असहयोग आंदोलन या नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कहा जाता है, किंतु हमारे राज्य में इसके पूर्व ही औपनिवेशिक शासन की जनविरोधी नीतियों के तहत कंडेल नहर सत्याग्रह आयोजित हुआ था। 1920 से 1930 का दौर राष्ट्रीय आंदोलन के कारण काफी उतार चढ़ाव का रहा। इसी समय छत्तीसगढ़ ने राष्ट्रीय आंदोलन में बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी प्रदान की। इस कालखंड की घटनाओं को हम इस वीडियो में निम्न बिंदुओं के तहत प्रस्तुत करेंगे, जो कि राज्य छत्तीसगढ़ CGPSC प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा तथा व्यापम और पुलिस विभाग द्वारा आयोजित सब इंस्पेक्टर परीक्षाओं के लिए भी काफी महत्वपूर्ण होगी। तो इस क्रम में कंडेल नहर सत्याग्रह 1920, असहयोग आंदोलन 1920-22, बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन ठाकुर प्यारेलाल के नेतृत्व में 1920, Gandhi जी की प्रथम छत्तीसगढ़ यात्रा 1920 कंडेल नहर में अपनी भागीदारी प्रदान करने के लिए जब आए थे, सिहावा जंगल सत्याग्रह 1922, रायपुर जिला राजनीतिक सम्मेलन 1922, झंडा सत्याग्रह 1923, स्वराज्य पार्टी का गठन 1923, काकीनाडा कांग्रेस अधिवेशन और पदयात्रा 1923, धमतरी में हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक दंगे 1924, बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन 1924, साइमन कमीशन का आगमन और भारतीयों द्वारा उसका विरोध 1928, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन 1929, प्रतिज्ञा दिवस जनवरी 1930। इन महत्वपूर्ण कड़ियों को हम आगे आपके समक्ष गहनता से इस वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। तो आइए दोस्तों, तैयार हो जाइए। चलिए, कंडेल नहर सत्याग्रह 1920। दोस्तों, धमतरी जिले में कंडेल ग्राम, जहां के जागीरदार बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव थे, अंग्रेजों ने इस क्षेत्र में रुद्री बैराज का निर्माण किया। दोस्तों, बैराज का अर्थ होता है सिंचाई के लिए एक छोटा सा डैम। इस बैराज को निर्मित करते समय किसानों से अनिवार्य सिंचाई कर की मांग किसानों द्वारा कर देने से इनकार कर दिया। तब सुंदरलाल शर्मा, छोटेलाल श्रीवास्तव, नारायण राव मेघावाले के नेतृत्व में ब्रिटिश शासन की जनविरोधी नीतियों के लिए विरोध में सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया गया। इस आंदोलन में महात्मा Gandhi जी का समर्थन प्राप्त करने के लिए और उन्हें आंदोलन में लाने के लिए पंडित सुंदरलाल शर्मा कलकत्ता गए। तब 20 दिसंबर 1930 को महात्मा Gandhi मौलाना शौकत अली के साथ छत्तीसगढ़ में उनका प्रथम आगमन हुआ, किंतु Gandhi जी के वहां पहुंचने से पूर्व ही ब्रिटिश शासन ने अपने जन विरोधी आदेश को वापस ले लिया और यह आंदोलन सफल रहा। इसलिए इसे छत्तीसगढ़ का बारडोली भी कहा जाता है। दोस्तों, कंडेल नहर सत्याग्रह आप ध्यान रखेंगे काफी महत्वपूर्ण है और इसका महत्ता का संदर्भ हम इस रूप से समझ सकते हैं कि विगत वर्ष हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी Gandhi पदयात्रा का आयोजन किया था और जो कंडेल ग्राम से प्रारंभ हुई थी, इसलिए कंडेल सत्याग्रह का हमारे राज्य में स्वतंत्रता संग्राम में काफी महत्वपूर्ण है। लेकिन दोस्तों, मुख्य परीक्षा में जब इसे लेखन के रूप में आपको प्रस्तुत करना होता है और कंडेल नहर पे आता भी है, तो जैसे विषय प्रवेश, ब्रिटिश शासन की जनविरोधी नीतियों के विरुद्ध छत्तीसगढ़ में प्रथम अहिंसात्मक सत्याग्रह जिसमें किसानों ने बढ़ चढ़ के भागीदारी ली। कारण, कंडेल नहर सत्याग्रह क्यों हुआ? अंग्रेजों द्वारा किसानों से अनिवार्य सिंचाई कर की मांग, जिसमें 10 वर्षीय अनुबंध अन्यथा पानी के उपयोग में जुर्माना। नेतृत्वकर्ता, कंडेल नहर सत्याग्रह के नेतृत्वकर्ता में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, सुंदरलाल शर्मा, नारायण राव मेघावाले। विशेष तथ्य, इस सत्याग्रह के लिए Gandhi जी को विशेष तौर पे आमंत्रण दिया गया और पहली बार महात्मा Gandhi छत्तीसगढ़ आए। परिणाम, Gandhi के, Gandhi जी के आगमन से पहले ही तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर द्वारा ये कर और अनिवार्य अनुबंध को वापस ले लिया। यह आंदोलन इसलिए सफल माना जाता है। आइए हम इस कड़ी में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक असहयोग आंदोलन और छत्तीसगढ़ 1920-1922। भारतीय स्वतंत्रता स्वाधीनता संग्राम के लिए महात्मा Gandhi द्वारा चलाया गया यह भारत का पहला जन आंदोलन था, जिसे हम असहयोग आंदोलन भी कह सकते हैं। जलियांवाला हत्याकांड के उपरांत Gandhi जी सहयोगी से असहयोगी बन गए, अर्थात ब्रिटिश शासन के विरुद्ध, ब्रिटिश शासन के प्रति उनके मन में एक आक्रोश व्याप्त हो गया कि यह शासन या यह देश न्यायप्रिय नहीं है, यह अन्यायी है। इसलिए उन्होंने भारतीयों से अनुरोध किया, हमें इस शोषणकर्ता ब्रिटिश शासन का विरोध करना है और यह विरोध अहिंसात्मक सत्याग्रह के रूप में होगा, जिसे हम असहयोग आंदोलन या नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के रूप में जानेंगे। दिसंबर 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन चलाने की अनुमति दी गई, जिसमें कांग्रेस के दो सूत्री कार्यक्रम तय, तय किए गए। प्रथम रचनात्मक कार्यक्रम अर्थात न्यायालय की जगह राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना, स्वदेशी को बढ़ावा, चरखा और खादी को लोकप्रिय बनाना, यह असहयोग आंदोलन के रचनात्मक कार्यक्रम थे। दूसरा विध्वंसक अर्थात ब्रिटिश शासन के प्रति असहयोग, इसके तहत उपाधियों का परित्याग, ब्रिटिश शासन द्वारा जो भारतीयों को सर, नाइट, राय बहादुर, खान बहादुर की उपाधि देते थे, उसका परित्याग करना, सरकारी नौकरियों का त्याग, सरकारी न्यायालय का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार आदि ये कार्य थे। 1 अगस्त 1920 को यह आंदोलन राष्ट्रीय तौर पर प्रारंभ किया गया। छत्तीसगढ़ में इस आंदोलन का काफी व्यापक प्रभाव रहा। न्यायालय का बहिष्कार और वकालत की उपाधियां लौटाना। असहयोग आंदोलन के इस कार्यक्रम के तहत हमारे छत्तीसगढ़ क्षेत्र से ठाकुर प्यारेलाल ने अपनी वकालत की सनद रामनारायण तिवारी बिलासपुर, इंजीनियर राघवेंद्र राव, ठाकुर छेदीलाल, घनश्याम सिंह गुप्ता ने ब्रिटिश शासन को वापस लौटा दी और वकालत का बहिष्कार किया। उपाधियों का परित्याग ब्रिटिश शासन द्वारा वामन राव लाखे को राय साहब की जो उपाधि दी थी उन्होंने ब्रिटिश शासन को लौटा दी। तब रायपुर की जनता ने इन्हें लोकप्रिय की उपाधि से सम्मानित किया। अन्य व्यक्तियों में जिन्होंने उपाधियां लौटाई, बैरिस्टर कल्याण जी, सीएम ठक्कर, सेठ गोपी किशन, काजी शेर खान, बैरिस्टर नागेंद्र नाथ डे थे, जिन्होंने ब्रिटिश शासन द्वारा प्रदत्त उपाधियों का त्याग किया। सरकारी नौकरियों का छोड़ना, Gandhi जी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन के दौरान यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव, लक्ष्मी नारायण वर्मा, सोमेश्वर शुक्ल, शिवलाल वर्मा जैसे लोगों ने औपनिवेशिक शासन की नौकरियों को त्याग दिया और आंदोलन में सक्रिय भागीदारी दी। कौंसिल एवं चुनाव का बहिष्कार, बाजीराव कृदंत धमतरी के, इन्होंने निर्विरोध निर्वाचित होने के बावजूद उन्होंने विधायिका से त्यागपत्र दे दिया। राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना, आम जनता के बीच में सामान्य मामलों को सुलझाने के लिए कोर्ट कचहरी का बहिष्कार करते करते हुए राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना की गई। रायपुर में राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना 4 मार्च 1921 को की गई। इसके पहले मंत्री जयकरण डागा को बनाया गया। धमतरी में राष्ट्रीय पंचायत बाजीराव कृदंत के मकान में खोली गई। राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना, ब्रिटिश शासन द्वारा पोषित सरकारी नियुक्तियों के तहत प्रशासित विद्यालयों का बहिष्कार करना असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम था। इसके तहत राष्ट्रवाद और स्वदेशी पर आधारित जन भागीदारी से संचालित राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई। रायपुर में 5 फरवरी 1921 को सेठ गोपी किशन, सेठ बाल किशन, राम किशन की आर्थिक सहायता से राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की गई। इसके प्रथम प्राचार्य पंडित रामनारायण तिवारी को बनाया गया। दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, रायपुर में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना में किसका सहयोग था? सेठ गोपी किशन, बाल किशन, राम किशन। और इसके पहले प्राचार्य कौन थे? पंडित रामनारायण तिवारी। धमतरी में राष्ट्रीय विद्यालय जुलाई 1921 में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के मकान में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की गई। कुछ समय तक इस विद्यालय में ठाकुर प्यारेलाल प्राचार्य के रूप में भी कार्य किए। बिलासपुर में राष्ट्रीय विद्यालय, बिलासपुर में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना बद्रीनाथ साव के मकान में की गई। पंडित शिवदुलारे मिश्र यहाँ के प्राचार्य नियुक्त किए गए। राजनांदगांव में राष्ट्रीय विद्यालय ठाकुर प्यारेलाल, बलदेव प्रसाद मिश्र और पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी के प्रयासों से राजनांदगांव में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की गई। दुर्ग में राष्ट्रीय विद्यालय, दुर्ग में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना घनश्याम सिंह गुप्ता, चंडी प्रसाद गुप्ता, रघुनंदन प्रसाद सिंगरौल के प्रयासों से की, की गई। वर्तमान में इस राष्ट्रीय विद्यालय को दाऊ रघु प्रसाद राष्ट्रीय विद्यालय या नेशनल स्कूल के रूप से लोग जानते हैं। सत्याग्रह आश्रम असहयोग आंदोलन में कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करने के लिए रायपुर में पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने 7 फरवरी 1921 को सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की। 1921 छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय नेताओं का आगमन। असहयोग आंदोलन के दौरान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, सुभद्रा कुमारी चौहान जैसे नेता छत्तीसगढ़ आए। महंत नैनदास कुर्रे और गोवध निषेध आंदोलन। असहयोग आंदोलन के दौरान सतनाम पंथ के गुरु महंत नैनदास कुर्रे ने मादक पदार्थ के विरोध में और गौवध निषेध के समर्थन में सत्याग्रह चलाया, जिसमें उनका साथ राजनांदगांव के छविराम चौबे ने दिया। क्वेश्चन ये आता है दोस्तों, गौवध निषेध आंदोलन से कौन जुड़ा हुआ था? महंत नैनदास कुर्रे। माखनलाल चतुर्वेदी एक भारतीय आत्मा के नाम से विख्यात सुप्रसिद्ध कवि बिलासपुर सेंट्रल जेल में कैद रहे। उस दौरान 18 फरवरी 1922 को उन्होंने पुष्प की अभिलाषा नामक ऐतिहासिक कविता लिखी, जो क्रांतिकारियों के लिए एक महत्वपूर्ण रही। चाहे नहीं सुरबाला के गहनों में गुथा जाऊं, ये पंक्तियां इसी पुष्प के अभिलाषा नामक गीत से ली गई हैं। नगरी सिहावा जंगल सत्याग्रह, राज्य का प्रथम जंगल सत्याग्रह धमतरी जिले के सिहावा में जनवरी 1922 में श्यामलाल सोम, हरखराम सोम, विशंभर पटेल के नेतृत्व में चलाया गया। रायपुर राजनीतिक परिषद का अधिवेशन मई 1922। अधिवेशन की अध्यक्षता यू बी घाटे, उमाकांत बलवंत घाटे ने किया। स्वागत समिति के अध्यक्ष पंडित रविशंकर शुक्ल थे। यह अधिवेशन काफी विवादित रहा। पुलिस ने दमनात्मक कार्रवाई की। तत्कालीन रायपुर के कलेक्टर क्लार्क ने इन प्रतिनिधियों के, के विरुद्ध कई कठोर कार्रवाइयां की। महात्मा Gandhi द्वारा चौरी चौरा कांड 1922 के उपरांत असहयोग आंदोलन वापस लेने का, लेने का निर्णय लिया गया। अंग्रेजों ने दमनात्मक कार्रवाई करते हुए 13 मार्च 1922 को महात्मा Gandhi को गिरफ्तार कर लिया। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले में अराजकता फैलाने के आरोप में पंडित सुंदरलाल शर्मा को भी गिरफ्तार किया गया। सुंदरलाल शर्मा ने रायपुर सेंट्रल जेल में बंदी अवस्था के दौरान हस्तलिखित पत्रिका कृष्ण जन्मस्थान पत्रिका या जेल पत्रिका का प्रकाशन किया। यह काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों। कृष्ण जन्मस्थान पत्रिका से कौन संबंधित था? पंडित सुंदरलाल शर्मा। स्वराज्य पार्टी और छत्तीसगढ़। महात्मा Gandhi द्वारा चौरी चौरा कांड 1922 के उपरांत असहयोग आंदोलन वापस लेने का निर्णय लिया, क्योंकि आंदोलन हिंसक हो चुका था, जिससे मोतीलाल नेहरू, देशबंधु चितरंजन दास, विट्ठल भाई पटेल आदि वरिष्ठ कांग्रेस के नेता नाराज हो गए, असंतुष्ट हो गए। इसी दौरान 1919 के अधिनियम के तहत केंद्रीय और प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव होने थे। चुनाव में भाग लेने और ब्रिटिश शासन का विरोध करने के लिए इलाहाबाद में पंडित मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने स्वराज्य दल की स्थापना की। छत्तीसगढ़ में भी इस दल के समर्थक रहे, जिनमें रायपुर में पंडित रविशंकर शुक्ल, शिवदास डागा, बिलासपुर में इंजीनियर राघवेंद्र राव और बैरिस्टर छेदीलाल प्रमुख थे। इस दल ने तत्कालीन मध्य प्रांत में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया।
झंडा सत्याग्रह और छत्तीसगढ़। कांग्रेस ने चरखा युक्त तिरंगे को अपना प्रतीक चिन्ह बनाकर पूरे देश में यूनियन जैक की जगह लहराने, तिरंगा फहराने का निर्णय लिया। इस क्षेत्र का सुप्रसिद्ध झंडा सत्याग्रह उस समय जबलपुर में सेठ गुलाबदास के नेतृत्व में आयोजित किया गया था। छत्तीसगढ़ क्षेत्र में बिलासपुर में झंडा सत्याग्रह का आयोजन किया गया। इसके अलावा धमतरी का झंडा सत्याग्रह सबसे चर्चित रहा, जिसमें सुंदरलाल शर्मा के नेतृत्व में सौ से अधिक सत्याग्रहियों ने भाग लिया। कांग्रेस का काकीनाडा अधिवेशन। दोस्तों, दिसंबर 1923 में कांग्रेस का पूर्ण अधिवेशन वर्तमान तेलंगाना के काकीनाडा में आयोजित था। छत्तीसगढ़ से नजदीक होने की वजह से सैकड़ों कार्यकर्ता रायपुर से पैदल ही इस अधिवेशन में भाग लेने के लिए जाने का निर्णय लिया। उस समय 25 कार्यकर्ताओं के दल का नेतृत्व धमतरी के सुप्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी नारायण राव मेघावाले ने किया। सुंदरलाल शर्मा और अछूतो उद्धार आंदोलन। पंडित सुंदरलाल शर्मा का जन्म धमतरी जिले के चंसूर नामक स्थल पर हुआ, जो राजिम के निकट पड़ता है। आप छत्तीसगढ़ के Gandhi अछूतो उद्धार की वजह से, राजा राम मोहन राय समाज सुधार की नीतियों की वजह से, भारतेंदु हरिश्चंद्र छत्तीसगढ़ी भाषा और साहित्य को उत्कृष्ट बनाने के लिए आदि उपनामों से जाने जाते हैं। आपने 1918 में राजीव लोचन मंदिर में निम्न जाति अर्थात पिछड़े समाज के भोई समाज के प्रवेश के लिए आंदोलन चलाया। 1924 में रायपुर में ठाकुर प्यारेलाल ठाकुर प्यारेलाल घनश्याम सिंह गुप्ता के सहयोग से सतनामी आश्रम की स्थापना की। दोस्तों, यह प्रश्न आता है कि पहली बार दलित प्रवेश आंदोलन कहाँ चलाया, किसने चलाया? 1918 राजीव लोचन मंदिर आंदोलन भोई समाज के प्रवेश के लिए पंडित सुंदरलाल शर्मा। दोस्तों, यह भी प्रश्न आता है कि रायपुर में सतनामी आश्रम कब बना? 1924। इसको स्थापित करने में किसका योगदान था? पंडित सुंदरलाल शर्मा, घनश्याम सिंह गुप्ता, ठाकुर प्यारेलाल। 1925 में रामचंद्र मंदिर, राजिम के रामचंद्र मंदिर में हरिजनों के प्रवेश के लिए आंदोलन चलाया। इस वजह से महात्मा Gandhi ने इन्हें स्वयं छत्तीसगढ़ का Gandhi कहा। पंडित सुंदरलाल शर्मा ने सतनामी भजनमाला नामक गुटके की भी रचना की। धमतरी में राज्य के पहले हिंदू मुस्लिम दंगे, खिलाफत आंदोलन का दुष्परिणाम मुस्लिम सांप्रदायिकता के रूप में देखने को मिला। केरल में मोपला विद्रोह हुआ। उसी प्रकार उस समय धमतरी में मस्जिद के सामने बाजा बजाने को लेकर हिंदू मुस्लिम समाज में तनाव पैदा हो गया, जो दंगे में बदल गया। अंततः सुंदरलाल शर्मा के प्रयासों से दोनों समाज के सक्रिय नेताओं ने सांप्रदायिक सौहार्द स्थापित करने का निर्णय लिया।
बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन 1924। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में श्रमिक, कृषक, जनजातीय आंदोलन हम पृथक वीडियो में प्रस्तुत करेंगे, किंतु यहाँ संक्षिप्त में थोड़ा जानकारी दे रहे हैं। बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन 1924 ठाकुर प्यारेलाल के नेतृत्व में यह आंदोलन प्रशासन द्वारा मजदूरों की गिरफ्तारी के विरुद्ध चलाया गया। अपने गिरफ्तार साथियों को पुलिस से छुड़ाने के दौरान हाथापाई में पुलिस की गोली से जरहू गोंड नामक श्रमिक मारा गया। अर्थात दोस्तों ये ख्याल रखना, कौन सा मिल मजदूर था जो हिंसक हुआ आंदोलन, जिसमें कि जरहू गोंड की मृत्यु हुई 1924 बीएनसी मिल मजदूर आंदोलन। ठाकुर साहब ने प्रशासन के खिलाफ गवर्नर से शिकायत की, किंतु उन्हें ही दोषी ठहराया गया और राजनांदगांव रियासत से उन्हें निष्कासित कर दिया गया। उनकी अनुपस्थिति में आंदोलन का नेतृत्व शिवलाल, पंडित राजू शर्मा और सीताराम ने किया। साइमन कमीशन 1928 का विरोध। दोस्तों 1919 का औपनिवेशिक शासन द्वारा लागू मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भारत में कितना सफल रहा, इसकी समीक्षा के लिए औपनिवेशिक ब्रिटिश शासन ने एक आयोग का गठन किया, जिसमें जिसे हम साइमन कमीशन के नाम से जानते हैं, किंतु इसमें एक भी भारतीय को सदस्य नहीं बनाया गया, जिसका तत्कालीन भारत के राष्ट्र दलों ने एक सुर में विरोध किया और साइमन गो बैक के नारे लगाए। जब साइमन कमीशन भारत आया तो इसका विरोध धरने प्रदर्शन के साथ किया गया। छत्तीसगढ़ में भी इसका विरोध हुआ। रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग आदि स्थानों में धरने प्रदर्शन आयोजित किए गए। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर में रावी नदी के किनारे ऐतिहासिक अधिवेशन हुआ, जिसमें पंडित जी ने पूर्ण स्वराज्य का नारा दिया तथा भारतीयों से आह्वान किया कि 26 जनवरी 1930 को प्रत्येक भारतीय प्रतिज्ञा लेगा कि वह स्वतंत्र है और स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएगा। इसको प्रभाव छत्तीसगढ़ में भी पड़ा। कर ना दो पट्टा मत लो आंदोलन उन्नीस सौ उनतीस तीस में छत्तीसगढ़ में बिलासपुर के गजाधर साव ने बिलासपुर और मुंगेली क्षेत्र में कर ना दो आंदोलन चलाया, जबकि राजनांदगांव के छुई खदान क्षेत्र में ठाकुर प्यारेलाल ने पट्टा मत लो आंदोलन चलाया। दोस्तों, इन जानकारियों को लेकर आपके मन में कोई प्रश्न है तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में हमारे को सुझाव दें और अगर कुछ त्रुटियां हैं तो उसके संदर्भ में भी अपनी राय रखें, जिससे कि आगामी वीडियो को उत्कृष्ट और रोचक बना सके। दोस्तों, इस कड़ी में छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास पार्ट 5, छत्तीसगढ़ के संबंध में राष्ट्रीय आंदोलन और स्वतंत्रता संग्राम 1930 से 1947 को हम प्रस्तुत करेंगे। Thanks for watching. दोस्तों, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें and don't forget to press bell icon.